हर रोज एक नई कहानी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। आदिवासी समुदाय, जिसके बारे में आप लोगों ने काफी सुना होगा, ऐसे ही ये आदिवासी लोग थे जो शहर से जुड़े घने जंगलों में रहते थे और उनकी बहुत सी साधारण सी जीवन शैली थी, लेकिन उन लोगों को पैसों की काफी दिक्कत होती रहती थी। ऐसे ही एक दिन आदिवासी लोगों का समुदाय अपने कबीले के सरदार के पास जाते हैं और उनमें से एक आदमी बोलता है,
सरदार, हमको पैसों की बहुत समस्या हो रही है। अब जंगल में रहकर गुजारा करना बहुत मुश्किल होता जा रहा है। कुछ समय से मुझे भी ऐसा ही लग रहा है, लेकिन अगर हम ही लोग कमाने के लिए शहर चले जाएंगे तब तो हमारा समुदाय धीरे धीरे करके गायब होता जाएगा। और इस समय हम लोगों ने अपने बारे में नहीं सोचा तो वैसे भी हम गायब ही होते चले जाएंगे। इसलिए अब हमें तो यही लगता है हम लोगों को भी अपनी जीवन शैली को आगे बढ़ाना चाहिए और इस जंगल से बाहर निकलकर शहर में जाना चाहिए।
आदमी की बातों से आधा समुदाय वाकिफ रहता है, इसीलिए सब उसकी बातों में हामी भरते हैं और काफी लोग शहर की तरफ जाते हैं अपने जीवन को सुधारने के लिए। लेकिन शहर में जाने के बाद भी उनका कुछ नहीं होता है और उन्हें कोई काम नहीं मिलता है। सब लोग निराश होकर वापस से जंगल में आ जाते हैं। सबको निराश देखकर समुदाय के आदमी सोहन को बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है और वो सबसे कहता है,
हम लोगों को किसी भी काम की तलाश करनी ही क्यों है? हमारा अपना समुदाय है। हम अगर अपना ढाबा खोलते हैं और अपने समुदाय के बारे में सबको परिचित करवाएंगे तो कितना अच्छा रहेगा ना। सब हमें जानेंगे, हमारे समुदाय को जानेंगे। तुम क्या पागल हो गए हो? आदिवासी समुदाय खाना बनाने के लिए नहीं जाने जाते हैं, बल्कि अपनी विशेष जड़ी बूटी ज्ञान के लिए जाने जाते हैं। तुम कहना क्या चाहते हो? अब हम उन शहर लोगों को खाना खिलाएं, ढाबा खोलें और इंतजार करते रहें कि कब कोई हमारे ढाबे पर खाना खाने आएगा। अरे इसमें बुराई ही क्या है? अगर हमारे पास काम नहीं है तो काम तलाशने की बजाय हम सब अपना काम शुरू कर सकते हैं। इसमें तो बल्कि हमारा ही फायदा ही है ना। नहीं, इसमें हमारा कोई फायदा नहीं है। हाँ, हम अब तक जैसे जी रहे थे हम आगे भी वैसे ही जिएंगे। ढाबा खोलना बस एक बेवकूफी है।
सोहन की बात को कोई नहीं समझता और सोहन निराश होकर घर आ जाता है। अपने पति को निराश देखकर सोहन की पत्नी संगम बोलती है, आप परेशान मत होइए जी, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। भले ही हमारे समुदाय वाले अभी आपकी बात को समझ नहीं रहे हैं, लेकिन मुझे आपकी बात बिल्कुल सही लग रही है।
लेकिन मेरी बात को बाकी सबको गलत ही लग रही है ना। और जब कोई हमारा साथ ही नहीं देगा तो हम भी क्या कर सकते हैं।
जरूरी नहीं है अगर कोई हमारा साथ दे तभी हम कुछ कर पाएंगे, हम अकेले भी कर सकते हैं। और मुझे ये भी पता है कि आपको कितनी रुचि है खाना बनाने में, इसीलिए अब हम दोनों मिलकर अपना ढाबा खोलेंगे।
संगम और सोहन दोनों अब जंगल के बाहर वाली सड़क पर अपना एक ढाबा खोल लेते हैं और वहां काम करना शुरू कर देते हैं। लेकिन जब उनके ढाबे के बारे में बाकी के समुदाय को पता चलता है तो उन्हें बहुत गुस्सा आता है और फिर से सबको बुलाकर सरदार सोहन से बोलता है।
सोहन, तुम्हें मना किया गया था कि ढाबा हमारे समुदाय का काम नहीं है, लेकिन तुमने फिर भी हमारी बात नहीं मानी। अब तुम्हें तुम्हारा ढाबा बंद ही करना पड़ेगा। लेकिन क्यों सरदार? मैंने आप लोगों से आपका साथ मांगा था, लेकिन वो मुझे नहीं मिला। अब जब मैं अकेले ही अपना ढाबा चला रहा हूं तो क्या परेशानी है? परेशानी यह है कि हमारे समुदाय का नाम आदिवासी समुदाय है और तुम्हारे ढाबे की वजह से हमारे समुदाय का नाम खराब हो रहा है और हम नहीं चाहते हैं कि हमारे समुदाय का नाम खराब हो। मेरे ढाबे खोलने से हमारे समुदाय का नाम कैसे खराब हो सकता है? तुम्हारी बातों से तो यही पता चल रहा है कि तुम हमारी बात नहीं मानने वाले हो, इसीलिए हम लोग तुम्हें अपने समुदाय से निष्कासित करते हैं। अब तुम आदिवासी समुदाय का हिस्सा नहीं हो।
सोहन और उसकी पत्नी को अब समुदाय से बाहर कर देते हैं, लेकिन समुदाय से बाहर करने के बाद सोहन के अंदर से आदिवासी इंसान तो नहीं चला जाएगा ना। सोहन अब आदिवासी ढाबा खोलता है, जहां स्वाद और सेहत से भरपूर खाना मिलता है। शहरी लोगों को उनका खाना बहुत पसंद आ रहा था और उनका खाना खाने से उनके शरीर की छोटी मोटी परेशानी भी दूर हो रही थी। एक दिन बहुत बड़ा आदमी अनिल वहां आता है और आदिवासी ढाबे का खाना खाता है। अनिल को वो खाना बहुत अच्छा लगता है।
बहुत अच्छा खाना बनाया है। ऐसा खाना तो शहर में लाखों पैसे देने के बाद भी नहीं मिलता है और ये खाना आदिवासी ढाबे पर मिल रहा है। आप लोगों के ढाबे के बारे में अब तक बहुत तारीफ सुनी थी और आज समझ आ गया कि इतनी ज्यादा तारीफ सुनी क्यों थी। ये सेहत और स्वाद को ध्यान में रखकर बनाया गया है।
हर जगह अब आदिवासी ढाबे की चर्चा होने लग गई थी। आदिवासी समुदाय के लोगों को भी अब अपनी गलती का एहसास हो रहा था और वो सब लोग सोहन और उसकी पत्नी के पास जाते हैं, जहां वही आदमी बोलता है।
सोहन भाई, हमें माफ कर दो, हम सबने तुम्हारी बात को नहीं माना था। हमने तुम्हें यह कहा कि तुम हमारे समुदाय का नाम खराब किया है, लेकिन तुमने तो हमारे ही समुदाय का नाम आगे बढ़ाया है। हमें माफ कर दो, हमसे बहुत बड़ी गलती हो गई है। अरे आप ये कैसी बात कर रहे हो? इसमें माफी मांगने की क्या जरूरत है? आप हमारे कबीले के सरदार हैं। अगर आपको लग रहा है कि कुछ हमारे समुदाय के लिए ठीक नहीं है तो आप गलत कैसे हो गए? आपका फैसला हमारे लिए बहुत मायने रखता है। और हम अपनी गलती को सुधारने के लिए ही अब तुम्हारा साथ देना चाहते हैं। आदिवासी लोगों का ढाबा हम और आगे बढ़ाना चाहते हैं। हाँ, हम सबको भी अब तुम्हारा साथ देना है सोहन।
ये तो हमारे लिए ही बहुत अच्छी बात है। मुझे बहुत खुशी होगी अगर सबने मेरा साथ दिया तो।
सोहन और उसकी पत्नी का साथ अब बाकी का पूरा समुदाय दे रहा था। धीरे धीरे आदिवासी लोगों का ढाबा काफी ज्यादा ऊंचाइयों को छूने लग गया था। लोगों के मुंह पर अब आदिवासी लोगों का ढाबा रहता था। लेकिन आदिवासी लोगों की तरक्की को देखकर नितिन, जो कि अच्छा खासा कमा रहा था, उसे काफी परेशानी होती है और वो अपने कुछ साथियों से बोलता है,
अरे आदिवासी लोगों का ढाबा अब हर जगह बहुत सुनने में आ रहा है और हम इसका बहुत अच्छे से फायदा उठा सकते हैं। हम भी अपना आदिवासी ढाबा खोलेंगे और लोगों को लगेगा कि ये वही आदिवासी ढाबा है जिसके बारे में उन्होंने सुना है, और इसी तरह हम इस समय अपनी खूब कमाई करेंगे।
नितिन अब आदिवासी ढाबे के नाम से अपना ढाबा खोल लेता है और काफी लोग वहां आते भी हैं, लेकिन उन्हें नितिन के ढाबे के खाने में कोई बात नहीं लगती है और इसी वजह से आदिवासी लोगों का नाम भी खराब हो रहा था। कुछ दिनों बाद सोहन को ये सब कुछ पता चल जाता है और वो अपने कुछ साथियों के साथ नितिन के ढाबे पर पहुंच जाता है।
यहाँ तुम हम आदिवासी लोगों का नाम लेकर पागल बना रहे हो, हमारे नाम को खराब कर रहे हो। क, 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 कौन हो तुम? ये आदिवासी ढाबा ही है? हम वही आदिवासी लोग हैं जिनका ढाबा मशहूर है और अब तुम्हारा नकली ढाबा और नहीं चलने वाला।
नितिन के ढाबे पर ताला लगवाकर वो उसे बंद करवा देता है और फिर से आदिवासी लोगों का वो ढाबा अच्छी खासी पकड़ बना लेता है। मनमोहन और उमा दोनों ही फतेहपुर में अपने छोटे बेटे ऋषि संग रहते थे। मनमोहन अपने पैरों से अपाहिज था, जिसके चलते वो घर पर ही रहता और चल फिर नहीं पाता और सारी जिम्मेदारियां उमा के कंधों पर आ गई थीं। उमा दूसरे लोगों के घर में जाकर खाना पकाती और अपना और अपने पति और बेटे का पेट पालती। मनमोहन जी, ये लीजिए खाना। मनमोहन बस व्हील चेयर पर ही बैठा रहता और वो अपने पैरों पर खड़ा भी नहीं हो पाता।
उमा, मुझे माफ कर दो। पता नहीं उस रात क्या हुआ और मेरा एक्सीडेंट हुआ। मैंने अपने पैरों को खो दिया और अपाहिज हो गया और मेरी वजह से तुम्हें इतना सहना पड़ता है, इतनी मेहनत करनी पड़ती है, इतनी मेहनत करती हो तुम, और मैं बस इस व्हील चेयर पर ही पड़ा रहता हूँ।
ऐसा मत कहिए, आप अपाहिज हो गए, इसमें आपकी क्या गलती है? आपने जानबूझ के थोड़े ना ये सब किया है। भले ही डॉक्टर बाबू ने कहा है कि आप शायद ही कभी अपने पैरों पर खड़े हो पाएंगे, लेकिन मुझे अपने भगवान पर और हमारे पवित्र प्यार पर पूरा भरोसा है कि आप एक ना एक दिन जरूर ठीक हो जाएंगे। उमा और मनमोहन दोनों ही एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे और उनका प्यार ही उन दोनों की ताकत भी था। उमा को तकलीफ ना हो, इसीलिए मनमोहन रोज सुबह जल्दी उठकर ऋषि को तैयार करता, उसके बाल बनाता, उसका टिफिन पैक करता और उसको पढ़ाई भी करवाता।
कभी कभी व्हील चेयर पर बैठकर ही घर की अलमारी या कोना साफ कर देता। उमा तीन जगह पर खाना बनाने जाती और तीनों ही मालकिनें बहुत क्रूर होती हैं। अरे ओ हीरोइन, अच्छे से कूटना मसाले को, तेरे हाथ छिल जाएंगे इसका डर है क्या तुझे? क्यों, किसको दिखाने हैं तेरे हाथ तुझे? डेट पे जाना है क्या, बेवकूफ कहीं की। हाँ। नहीं नहीं मालकिन साहिबा, नहीं नहीं। हाँ वैसे भी तुझे तो बस अपने उस अपाहिज पति से ही प्यार है। <laughs> चल चल, मेरे पति को ऑफिस से आते ही भूख लग जाती है, जल्दी से खाना बना दे, समझी? मालकिन के मुंह से अपने पति के बारे में ऐसी बात सुनकर उमा को बहुत बुरा लगता है। उसकी आंखों से आंसुओं की धारा बहती है, प्यास काटने से नहीं, उसके दिल पर ठेस पहुंचने की वजह से। करवा चौथ का पर्व आता है और उमा भी मनमोहन के लिए व्रत रखती है।
उमा, ये व्रत मत रखो। तुम्हें आज व्रत के दिन भी बाकी घरों में रसोई पकानी है, तुम्हें चक्कर आ जाएंगे। और रही बात मेरी लंबी उम्र की, तो तुम रोज सुबह शाम मंदिर में दीप जलाकर मेरी लंबी उम्र की कामना करती हो भगवान से, तो ये व्रत तो।
नहीं मनमोहन जी, मैं आपकी अर्धांगिनी हूँ और मैं हमेशा की तरह इस साल भी आपके लिए करवा चौथ का व्रत रखूंगी। देखिए, करवा माता इस सुहागन की मांग को जरूर स्वीकार करेंगे और मेरे सुहाग को ठीक कर देंगी।
माँ, आप फिर भी अपना ख्याल रखना। रात में हम तीनों भी छत पर जाएंगे, जल्दी आना।
हाँ बेटा। उमा करवा चौथ के दिन भी तीनों मालकिनों के घर में जाकर रसोई में खाना पकाती है। पहली जगह के काम पर तो वो बिल्कुल सही से काम कर लेती है, दूसरी जगह भी वो सही होती है, लेकिन तीसरी जगह काम करते करते उसकी हालत खराब होने लगती है। ओ मैडम, कछुए की तरह काम मत कर, मशीन की तरह हाथ चला। आज शाम मेरी सारी सहेलियां आने वाले हैं और उनकी सास भी कथा पढ़ने और फेरी की रस्म भी होगी, तो तुम्हें करीबन चालीस से पचास लोगों का खाना बनाना होगा और चांद निकलने तक यहाँ रुकना होगा, सबको स्नैक्स और नाश्ता परोसने के लिए, समझे? लेकिन मालकिन, व्रत तो मेरा भी है, मुझे भी तो कथा पढ़नी है, चांद की पूजा करनी है। अच्छा ठीक है ठीक है, तो तुम भी किसी कोने में बैठकर अपनी कथा पढ़ लेना, लेकिन खाना तो तुम्हें पूरा बनाना ही होगा, समझे? बेचारी उमा अपने हाथों को तेज चलाने लगती है। उसे बहुत चक्कर आने जैसा महसूस होता है, उसका सर भी घूमने लगता है, पर फिर भी वो खाना बनाती ही रहती है, बिना सोचे, बिना रुके। शाम को मालकिन और बाकी सारी औरतें इकट्ठा हो जाती हैं और एक बूढ़ी औरत उन सब के बीच बैठकर उन्हें करवा चौथ की कहानी सुनाती है।
और फिर पत्नी करवा आपन सुहागन की चिल्लाहट सुन के भागे दौड़े चली आई और ऊ मगरमच्छ का कच्चे धागे से बाँध दिए। और फिर उके बाद में हुआ यूँ के उमा रसोई में खाना बना रही थी, लेकिन उसके कान बाहर बूढ़ी माई की कहानी पर थे और वो बस जय माँ करवा कहकर मन ही मन मुस्कुरा रही थी। फिर थोड़ी देर का समय लेकर वो रसोई में ही करवा माँ की तस्वीर लगाकर दीप जलाती है और उनकी पूजा आराधना करते हुए कथा पढ़ने लग जाती है और पूरे भक्ति और भाव से वो आँखों में आँसू लिए करवा माँ से अपने पति की लंबी उम्र की प्रार्थना करती है। हे करवा माता, मेरे पति के पैरों को ठीक कर दो। मैं अपने पति को इस हाल में नहीं देख सकती। उन्हें बहुत दर्द होता है, लेकिन वो बताते नहीं हैं, मौन रहते हैं, क्योंकि मैं काम करती हूँ इसीलिए। मैं आज इस पवित्र रात में प्यार की पूजा करने वाले त्योहार पर आपसे अपने पति की लंबी उम्र की प्रार्थना करती हूँ। उमा अपनी पूजा पूरी कर लेती है और सभी को शरबत और नाश्ता परोसने लगती है। वही सारी औरतें और मालकिन चाँद का इंतज़ार करती हैं और एक साथ गोल बनाकर बैठती हैं और पूजा की सजाई हुई थाली आपस में घुमाते हुए फेरी की रस्म करती हैं और गाती हैं। हाथों में पूजा की थाली, आई रात सुहागों वाली। चाँद को देखूँ, हाथ में जोड़ूं, करवा चौथ का व्रत मैं तोड़ूं। तेरे हाथ से पीकर पानी दासी से बन जाऊँ रानी। आज की रात जो मांगे कोई वो पा जाए रे। घर आजा परदेसी तेरा देश बुलाए रे। घर आजा परदेसी तेरा देश बुलाए रे। और इसी बीच उमा भी अपनी थाली सजा लेती है और घूंघट ओढ़कर उन सभी औरतों के बीच अपना चेहरा छुपाकर बैठ जाती है ताकि मालकिन को शक न हो और वो चिल्लाए ना। मेरी फेरी की रस्म भी हो गई। जय माँ करवा। अब बस वक्त रहते ही मैं चाँद आने से पहले मनमोहन जी के पास चली जाऊँ, वो मेरी राह देख रहे होंगे। उमा अपनी फेरी की रस्म भी पूरी कर लेती है और फिर अपना सारा काम निपटाकर वो जल्दी से हाथ रिक्शा में बैठती है और अपने घर जाती है।
अरे उमा, तुम आ गई।
जी, वो थोड़ी सी देर हो गई। अच्छा सुनिए, ये कुर्ता आप देख लीजिए, मैंने आपके लिए बाजार से लिया था।
लेकिन उमा, इसकी क्या ज़रूरत थी?
सुहागन श्रृंगार करेगी तो उसका सुहाग क्यों नहीं? ऋषि, पापा की मदद करो, तब तक मैं भी तैयार हो जाती हूँ। उमा श्रृंगार करके लाल साड़ी में तैयार हो जाती है और मनमोहन भी लाल कुर्ता पहनता है। ऋषि भी सजता है और उमा अपनी पूजा की थाली लिए छत पर जाती है और फिर थाली छत पर रखकर फिर से नीचे आती है और व्हील चेयर से मनमोहन को भी छत पर ले जाती है। तीनों भी छत पर चांद की राह देख रहे हैं। तभी मनमोहन देखता है कि उमा का पैर छत पर से फिसलने वाला है और वो गिरने वाली है। मनमोहन का जी घबरा जाता है और उमा गिरे उससे पहले ही मनमोहन जोर से चिल्लाता है और अपने दोनों पैरों पर खड़े होकर उमा को बचाने के लिए भागता है।
उमा!
मनमोहन उमा की जान बचा लेता है और उमा और ऋषि दोनों भी मनमोहन को खड़े देख आश्चर्यचकित रह जाते हैं। और तो और मनमोहन को खुद अपने आप पर यकीन नहीं होता कि वो अब चल फिर सकता है।
उमा, ऋषि बेटा, ये देखो म, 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 मैं मैं चल मैं चल पा रहा हूँ, मैं चल सकता हूँ। ये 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 तो गजब हो गया, ये तो करिश्मा हो गया।
आखिरकार करवा माता ने मेरी प्रार्थना सुन ही ली। बोलो जय माँ करवा।
जय माँ करवा। पापा, आज मैं बहुत खुश हूँ।
मैं भी मैं भी।
उमा, तुम्हारा व्रत सफल हो गया। धन्यवाद उमा, अगर तुम ना होती तो न जाने मेरा क्या होता।
रौनकपुर कहकर एक गांव में शिवांगी अपने बूढ़े पिता जगमोहन के साथ रहती है। शिवांगी का इस दुनिया में अपने पिताजी के अलावा और कोई नहीं होता। शिवांगी भगवान शिव की परम भक्त होती है और वो हर सोमवार को सुबह सवेरे जल्दी उठकर शिव मंदिर जाकर उनकी पूजा आराधना कर उन्हें दूध अभिषेक करती है। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। हे शिवजी, कुछ ही महीनों बाद मेरी शादी होने वाली है। इतने लंबे इंतजार के बाद मुझे मयंक जैसा एक अच्छा वर मिल रहा है, जिसके साथ मैं अपने आगे के जीवन को बिताना चाहती हूँ। बस आपसे यही मांगना चाहती हूँ कि मेरी शादी में कोई विलंब ना आए और सब कुछ अच्छे से हो जाए। शिवांगी मंदिर में घंटों तक बैठकर शिव जी से बातें किया करती हैं। सुबह से दोपहर हो जाती है, मंदिर का परिसर खाली हो जाता है, तब भी शिवांगी वहां से नहीं जाती। एक दोपहर।
अरे शिवांगी बिटिया, तुम अभी तक यहाँ पर हो?
हाँ पिताजी, आपकी सेहत और लंबी उम्र की कामना कर रही हूँ ताकि मेरे विदा होने के बाद आप सही सलामत रह सको। और देखना, मेरे शिवजी ना आपको किसी भी तरह की पीड़ा नहीं होने देंगे। वो बहुत भोले हैं और परोपकारी हैं, इसीलिए तो उन्हें भोलेनाथ कहते हैं।
हाँ बिटिया, ये बात तो तूने बिल्कुल सही कही। हर हर महादेव।
हर हर महादेव। वैसे पिताजी, आज आप इतनी तेज दोपहरी में यहाँ क्यों आए और आपको कैसे पता चला कि मैं यहाँ पर हूँ?
मैं अच्छी तरह से जानता हूँ लाडो, तू कहीं नहीं मिली तो अपने शिव जी के पास ही मिलेगी। और आज हमें बाजार जाकर तेरी शादी की बची हुई खरीदारी करनी है ना। पिछले महीने पूजा भंडार से मेरी अच्छी कमाई हुई है। बचत किए हुए पैसों से और पूजा भंडार से कमाए गए पैसों से आज हम खरीदारी कर पाएंगे।
ठीक है पिताजी। जगमोहन का गांव में एक पूजा भंडार होता है जहां वो सारी पूजा सामग्री बेचा करता है। वो अपनी बेटी के विवाह के लिए पाई पाई करके पैसे जोड़ता है और उसने अपनी बेटी को ये दिन दिखाने के लिए काफी सारे संघर्षों को पार किया होता है। शिवांगी की शादी गांव के एक अच्छे घराने वाले लड़के मयंक के साथ तय हुई होती है। शादी के पंद्रह दिनों पहले अचानक से जगमोहन के सीने में दर्द जाग उठता है और शिवांगी उसे फौरन शहर के अस्पताल में ले जाती है। डॉक्टर, क्या हुआ? कैसे हैं मेरे पिताजी? कोई चिंता वाली बात तो नहीं है ना?
देखिए, आपके पिताजी को ये स्ट्रेस के कारण हुआ है, लेकिन इन्हें कभी भी कुछ भी होने की संभावना है, क्योंकि पहले भी इन्हें दिल की बीमारी रह चुकी है। उसका इलाज कराने के बाद भी वो ठीक नहीं हुए थे पूरी तरह।
तो अब?
तो अब आप इनके खाने पीने का ख्याल रखा कीजिएगा और इन्हें टेंशन से दूर रखिए।
ठीक है डॉक्टर, धन्यवाद। घर जाने के बाद, पिताजी, आपने किस बात की चिंता की इतनी? क्या परेशानी है आपको?
किसी बात की चिंता नहीं नहीं बिटिया रानी, बस जल्दी से तेरा कन्यादान कर दूं, फिर मुझे कुछ भी हो जाए मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। बस मुझे जाने से पहले अपनी लाडो रानी की शादी होते हुए देखनी है।
कैसी बातें कर रहे हैं आप पिताजी? जरूर देखेंगे आप मुझे विदा होते हुए। ये भी कोई बात हुई? हाँ, देखना आप ना शादी में सबसे ज्यादा नाचेंगे। शिवजी है ना, वो सब संभाल लेंगे।
हाँ शिवांगी बिटिया।
शिवांगी और मयंक दोनों ही अपनी शादी के लिए बड़े उत्सुक होते हैं। शादी के पहले मयंक शिवांगी से मिलकर उससे कहता है,
शिवांगी, जगमोहन काका शादी के बाद अकेले कैसे रहेंगे? अभी उन्हें ये हुआ है, कल को भगवान न करे फिर से कुछ हो गया तो वो अकेले क्या करेंगे, किससे कहेंगे?
हाँ मयंक, ये तो मैंने सोचा ही नहीं।
इसलिए मैं कह रहा हूं कि शादी के बाद वो हमारे घर में ही रहेंगे। माँ और पापा को इससे कोई दिक्कत नहीं है। उन दोनों से इस विषय पर मैंने बात कर ली है।
मयंक, तुम सच में बहुत नेकदिल और अच्छे इंसान हो और मैं बहुत भाग्यवान हूँ जो मुझे तुम जैसा होने वाला पति और ससुराल वाले मिले। काकी काका ने तो पिताजी से दहेज भी नहीं लिया और तो और शादी का आधे से ज्यादा खर्चा वो लोग ही उठा रहे हैं। मैं बहुत खुशनसीब हूँ सच में।
ये सब मत कहो, हमारा रिश्ता तो स्वयं देवों के देव महादेव ने लिखा है और हमारा साथ आना भी उन्हीं के कारण हुआ है।
हाँ मयंक, सो तो है। जब शिवांगी मयंक से मिलने गई होती है, उस दौरान जगमोहन को अचानक से हार्ट अटैक आता है और वो घर पर ही अपना दम तोड़ देता है और उसका देहांत हो जाता है। जैसे ही शिवांगी घर पहुंचती है, वो अपने पिताजी को मृत देखती है। ये देख एक पल में ही शिवांगी की दुनिया इधर से उधर हो जाती है। पिताजी, ये नहीं हो सकता। आप मुझे छोड़कर नहीं जा सकते पिताजी, आप मुझे छोड़कर नहीं जा सकते। पिताजी, उठिए ना पिताजी। थोड़ी देर बाद मयंक और उसके माता पिता भी वहां आ जाते हैं और सूर्यास्त होने से पहले जगमोहन का अंतिम संस्कार किया जाता है। पिताजी के जाने के बाद शिवांगी पूरी तरह टूट चुकी थी। उसका इस दुनिया में अपने पिताजी के अलावा और कोई था भी नहीं और इकलौते वो भी अब जा चुके थे। मयंक और उसके माता पिता शिवांगी को सांत्वना देते हैं। शिवांगी बेटा, बस बस बेटा, अब होनी को कौन टाल सकता है भला। यूं रोगी तो तुम्हारी तबीयत खराब हो जाएगी।
चलो बेटा, कुछ खा लो, तुमने पिछले 24 घंटे से कुछ भी नहीं खाया। शिवांगी, शिवांगी खा लो कुछ, तुम बीमार पड़ जाओगी।
उन लोगों के कहने पर शिवांगी अन्न के दो निवाले खाती है। तीन दिन बाद। शिवांगी, अब मयंक, तुम दोनों की शादी का दिन है कल। ये रहे तुम दोनों के कपड़े।
शिवांगी बेटा, तुम इस शादी से खुश तो हो ना?
खुश तो हूँ काका जी, लेकिन मेरे पिताजी की ख्वाहिश थी कि वो जाने से पहले मेरा कन्यादान कर दे, लेकिन वो नहीं कर पाए। उसी बात का बहुत दुख हो रहा है मुझे। वो तुम्हें ऊपर से देख रहे होंगे। उन्हें गए अभी तक ठीक से एक महीना भी नहीं हुआ है और हम शादी करा रहे हैं। लेकिन हम भी क्या करें बेटा, पंडित जी ने तो पहले ही कहा है कि कल के बाद शुभ मुहूर्त सीधा एक साल बाद है।
शिवांगी, तुम्हें चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। तुम हमारी बहू नहीं बनने जा रही हो, तुम तो हमारी बेटी ही हो और अपनी बेटी को हम किसी चीज की कमी खलने नहीं देंगे।
धन्यवाद काका जी। दिल में कई सारी दर्द भरी यादें सजोकर शिवांगी अपने शादी का जोड़ा पहन लेती है और वो शादी के मंडप में पहुंचती है। तभी पंडित जी कहते हैं,
कन्यादान के लिए अपने पिताश्री को बुलाओ बिटिया।
वो दरअसल पंडित जी मेरे पिताजी नहीं है इस दुनिया में, उनकी हाल ही में। तभी अचानक से हवाएं तेज चलने लगती हैं और हर तरफ धुआं धुआं छा जाता है। और तभी कुछ क्षण बाद सभी देखते हैं कि वहां पर स्वयं शिव जी प्रकट होते हैं। शिव जी को देख सबके होश उड़ जाते हैं।
शिवजी आप, ये तो चमत्कार हो गया। मुझे विश्वास नहीं हो रहा है, आप यहाँ कैसे?
अपनी बेटी के कन्यादान के लिए एक पिता को आना ही पड़ा शिवांगी। मैं जानता हूँ जगमोहन के जाने से तुम बहुत टूट चुकी हो, लेकिन बेटी, जगमोहन का इस संसार से केवल देह खत्म हुआ है, लेकिन उसकी आत्मा आज भी संसार में है। वो यही है, तुम्हें आशीर्वाद दे रहा है और मेरे होते हुए तुम्हें रोने की कोई आवश्यकता नहीं है। मैं हमेशा हर क्षण तुम्हारी रक्षा करता रहूंगा बेटी।
धन्यवाद शिवजी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हर हर महादेव।
हर हर महादेव।
और इस प्रकार शिवजी अपनी बेटी शिवांगी का कन्यादान करते हैं और उसे आशीर्वाद देकर वहां से अदृश्य हो जाते हैं। यह अलौकिक दृश्य देख सभी चकित रह जाते हैं। शिवांगी को अपनी भक्ति का फल आखिरकार मिल ही जाता है और वो अपने पति और ससुराल वालों संग खुशी से जीवन बिताने लगती है। दोस्तों, अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि कहानी में आपको सबसे अच्छा क्या लगा।